कौन है Cardinal Telesphore P Toppo? Guard of honour राजकीय सम्मान के साथ अंतिम विदाई हुआ, यह जानना एक दिलचस्प का विषय बना हुआ है, जो कई हजारों लोगों की भीड़ में राजकीय सम्मान के साथ झारखंड के मुख्यमंत्री एवं अन्य पदाधिकारी ने पुष्पचक्र अर्पित कर विदाई दी। आओ हम इस खबर को विस्तार से समझते हैं। वीडियो अच्छा लगेगी तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। कार्डिनल तेलेस्फोर प्लासिदुस टोप्पो की जीवन गाथा 15 अक्टूबर उन्नीस सौ उनतालीस से 4 अक्टूबर 2023। महामहिम कार्डिनल तेलेस्फोर पी शून्य टोप्पो का जन्म 15 अक्टूबर उन्नीस सौ उनतालीस में चैनपुर पारिश के गांव गांव जिला गुमला में हुआ था। उनके पिता श्री अम्बरोस टोप्पो एवं माता श्रीमती सोफिया खलखो के 10 पुत्र पुत्रियां थे। महामहिम कार्डिनल पो शून्य टोप्पो माता पिता की दी संतान थे। परिवार में कोई भी नौकरी पर नहीं थे। उनके माता पिता कृषि कार्य में संलिप्त थे। निःसंदेह उनके माता पिता को गरीबी में अपने बच्चों के लालन पालन एवं शिक्षा दीक्षा में मुश्किल दौर से गुजरना पड़ा। उन्होंने प्रारंभिक शिक्षा गांव में पूरी की तथा माध्यमिक शिक्षा बरवे नगर से और उच्च विद्यालय की शिक्षा बरवे हाई स्कूल चैनपुर से पूरी की। उन दिनों बेल्जियम के येसु समाजी मिशनरी तेलेस्फोर के गांव आया करते थे। उन्हें देखकर उसके मन में बिजली कांध गई। उसने सोचा, यदि बेल्जियम के पुरोहित अपने घर, परिवार और अपना सब कुछ छोड़कर भयानक जंगलों और नदी नालों को पार कर सुसमाचार सुनाने के लिए सात समंदर पार गरीब आदिवासियों की सेवा के लिए आ सकते हैं, तो मैं उनके समान क्यों नहीं बन सकता। यह प्रश्न उसको पुरोहित बनने के बाद भी झकझोरता रहा। बेल्जियम के पुरोहितों से प्रभावित होकर उन्होंने संत अल्बर्ट सेमिनरी रांची में दाखिला लिया। संत जेवियर रांची से स्नातक की डिग्री हासिल की और रांची विश्वविद्यालय से एमए की पढ़ाई पूरी की। तत्पश्चात दर्शनशास्त्र की पढ़ाई संत अल्बर्ट कॉलेज में जारी रखी। उसने अर्बन पोंटिफिकल यूनिवर्सिटी रोम से ईशशास्त्र की पढ़ाई पूरी की। 8 मई उन्नीस सौ उनहत्तर में धर्माध्यक्ष फ्रांसिस्कुस के द्वारा स्विट्जरलैंड के बर्सेल में उसका पुरोहित अभिषेक हुआ। महामहिम कार्डिनल तेलेस्फोर पी शून्य टोप्पो कुरुख सदरी Hindi, English, Italian, Latin, German and Santhali. Rome से वापस लौटने के बाद उन्हें संत जोसेफ स्कूल तोरपा में नियुक्त किया गया तथा कुछ समय के बाद उसी विद्यालय का प्रभारी बनाया गया। 1976 में उन्होंने लीवंस बुलाहट केंद्र तोरपा की स्थापना की एवं उसके प्रथम निदेशक बने। उसके बाद वे महाधर्माध्यक्ष पीयूष केरकेट्टा के सचिव बने। 8 जून 1978 को वे दुमका के धर्माध्यक्ष चुने गए और उसका आदर्श वाक्य था, प्रभु का मार्ग तैयार करो। 7 अक्टूबर 1978 को संत तरसा बालिका विद्यालय दुधानी में उन्हें दुमका के द्वितीय धर्माध्यक्ष के रूप में अभिषिक्त किया गया। 8 नवंबर 1984 को संत पिता जॉन पॉल द्वितीय के द्वारा रांची के ज्योतिर्धर्माध्यक्ष नियुक्त हुए। रांची में रहने के दौरान 4 अगस्त 1985 को उन्हें रांची महाधर्म प्रांत के महाधर्माध्यक्ष के रूप में पदोन्नति मिली। 25 अगस्त 1985 को उन्होंने पूर्ण रूप से अपनी जिम्मेदारी संभालने की प्रतिज्ञा की।
जैसे ही उन्होंने रांची के महाधर्माध्यक्ष के रूप में कार्यभार संभाला, उन्होंने कलीसिया के विकास के लिए अपनी योजना और दृष्टिकोण को व्यक्त किया। महाधर्म प्रांत के लिए उनके दृष्टिकोण को इन शब्दों में व्यक्त किया गया था। एनिमेशन, कंसोलिडेशन एंड एक्सपांशन और रांची की कलीसिया को well knit and discipline community, सुसंगठित और अनुशासित समुदाय बनाने का उनका सपना था और लगातार उन्होंने इसके लिए काम किया। छोटा नागपुर की कलीसिया के लिए उनका दृष्टिकोण और झारखंड के आदिवासियों के लिए उनकी प्रगतिशील योजनाओं की भारत के विषयों के बीच में बहुत सराहना की जाती थी। आज हम उनके कामों को अपनी आंखों से देख रहे हैं कि उनके सभी का महाधर्म प्रांत में कलीसिया की बेहतरी के लिए उनके सपनों को साकार करने की ओर उन्मुख हैं। महामहिम ने हमेशा जाति, धर्म, अमीर गरीब का भेदभाव किए बिना लोगों की भलाई के लिए काम किया। हर कोई उसके पास आ सकता था और खुलकर अपनी बातें कर सकता था। उनके जीवंत व्यक्तित्व, ईश्वरीय चेतना और लोगों के विकास में गहरी रुचि ने कई लोगों का ध्यान आकर्षित किया। उन्हें आदिवासी होने का हमेशा गर्व था और आदिवासी हित के लिए हमेशा मजबूती से खड़ा रहा। उन्होंने आदिवासियों के मुद्दों को राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय बैठकों में उठाया। चाहे हम इसे स्वीकार करें या न करें, वे आदिवासी कलीसिया के सबसे प्रमुख नेताओं में से एक थे, जिन्होंने हमेशा आदिवासी कलीसिया को दुनिया के सामने प्रस्तुत किया। अपने नेतृत्व के माध्यम से वे सभी ईसाई समुदायों को एक समूह में लाए। इसके अलावा उन्होंने रांची में सदैव सद्भावना मंच को संरक्षण दिया और उसे प्रोत्साहित किया। उनके काम में मन की ताकत और ईमानदारी झलकती थी, जिसने उन्हें अधिक लोकप्रिय बना दिया और देश के भीतर और देश के बाहर भी कई लोगों का दिल जीत लिया। हमें उन्हें रांची के महाधर्माध्यक्ष के रूप में पाकर गर्व है। Cardinal Telesphore P Toppo की उपलब्धियां धर्म प्रांतीय स्तर पर, क्षेत्रीय स्तर पर, राष्ट्रीय स्तर पर और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उन्होंने काम किया है, जो सराहनीय है। जैसे धर्म प्रांतीय स्तर पर उन्होंने social development centre Ranchi, Levens vocation centre Phulhundu, Levens academy Lohardaga, Levens memorial hospital Hira Barwai, Don Bosco youth centre Bariatu, Frank convent Levens hospital and research centre Mandar. उसी के प्रयास से राजा उन्हातू के चर्च को माइनर बैसिलिका का दर्जा मिला। ये सब उनकी दूरदर्शिता के फल हैं। इसके अतिरिक्त उन्होंने कई नए पारिश और मिशन स्टेशंस की शुरुआत की। धर्म प्रांत में उन्होंने आधा से अधिक पुरोहितों को अभिषेक प्रदान किया। साथ ही पचास से अधिक धर्म संधियों के लिए महाधर्म प्रांत में स्थान भी दिया। क्षेत्रीय स्तर पर तीन नए धर्म प्रांतों का निर्माण गुमला, सिमडेगा और खूंटी। उसने चौबीस धर्माध्यक्षों का अभिषेक किया। सभी धर्म प्रांतीय धर्माध्यक्षों को एक साथ लाना और उनकी अगुवाई करना, इन सबका श्रेय कार्डिनल को जाता है।
राष्ट्रीय स्तर पर दो बार Conference of Catholic Bishops of India CCBI के उपाध्यक्ष रहे उन्नीस सौ अट्ठानवे से 2002 तक। सीसीबीआई के अध्यक्ष 2002 से 2005 तक दो बार Catholic Bishops Conference of India CBCI के अध्यक्ष के रूप में 2004 से 2008 और 2011 से 2013 तक भारतीय कलीसिया की अनुचाई की सीबीसीआई के संरक्षण में ज्ञान ग्राम मेडिकल कॉलेज उनका ड्रीम प्रोजेक्ट था। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर member of World Assemblies of the Synod of Bishops, member of the Pontifical Council for Inter Religious Dialogue, member of the Central Committee of the Federation of Asian Bishops Conference, Chairman of the Office of Peace and Harmony of FABC two terms, member of the Governing Board of the Vatican Bank. अंत में हम केवल इतना ही कह सकते हैं कि रांची महाचर्म प्रांत की देखभाल करते हुए महामहिम निश्चित रूप से एक प्यारे चरवाहे, सक्षम नेता और कुशल संगठनकर्ता साबित हुए। एक ऐसा तथ्य जिसे अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर स्वीकार किया गया। उन्होंने अपनी व्यापक दृष्टि, महान मिशनरी उत्साह और अद्वितीय दृढ़ता से कलीसिया का मार्गदर्शन किया। संक्षेप में कहा जाए तो महामहिम ईश्वर से भय रखने वाले व्यक्ति थे। सुसमाचार के मूल्यों पर आधारित जीवन जीते थे, जिम्मेदार और कर्तव्यपरायण थे, हमेशा न्याय के लिए खड़े रहते थे, एक अच्छे नेता, मृदुभाषी, दूरदर्शी, मिशनरी, सरल, विनम्र, दयालु, क्षमाशील और सौम्य स्वभाव के थे। यही कारण है कि लोग उसे इतना अधिक प्यार करते थे। 21 अक्टूबर 2003 को संत पिता जॉन पॉल द्वितीय ने महाधर्माध्यक्ष टेलेस्फोर पी टोप्पो को कॉलेज ऑफ कार्डिनल में शामिल कर झारखंड की कलीसिया को गौरवान्वित किया। कैथोलिक कलीसिया के ऐसे सम्मानीय पद से नवाजे जाने वाले वे एशिया के प्रथम आदिवासी कार्डिनल बने। छोटा नागपुर की कलीसिया ऐसे हजारों कारणों से उन पर गर्व करती है। जनवरी 2004 में वे दो साल के लिए सीसीबीआई के अध्यक्ष चुने गए। उनमें असाधारण अवलोकन करने, समझदारी से लोगों को राह दिखाने, धार्मिक जीवन जीने और धार्मिक विचार व्यक्त करने की असीम क्षमता थी। जरूरतमंदों की सेवा के लिए उसने अपना संपूर्ण जीवन समर्पित कर दिया। उनकी दयालुता और उदारता के कारण उनका व्यक्तित्व लोगों के बीच चमकता रहा। उनके स्नेही आचरण ने अनेक मित्रों एवं प्रशंसकों को आकर्षित किया। छोटा नागपुर की कलीसिया के विकास को लेकर उनकी दूरदर्शिता काफी सराहनीय थी। कार्डिनल तेलेस्फोर विविध गुणों के धनी थे। कुछ तो उन्होंने जन्म से ही और अन्य गुणों को अनुशासन और अवलोकन से हासिल किया। वे व्यावहारिक और श्रेष्ठता की अपेक्षा करने वाले व्यक्ति थे। सुव्यवस्था एवं नियमितता उनकी पहचान थी। उनकी ईमानदारी, नम्रता, सरल जीवन, उदारता, शांतिप्रियता, साहस, सज्जनता तथा आत्मविश्वास उनके महान व्यक्तित्व को इंगित करते हैं।
महामहिम का आध्यात्मिक जीवन सरल एवं उत्कृष्ट है। वे प्रार्थना एवं विश्वास जैसे गुणों के धनी थे। उनका पवित्र यूखरिस्त के प्रति प्रेम, पवित्र हृदय की भक्ति तथा टी माता मरियम से स्नेहपूर्ण लगाव उसकी आध्यात्मिकता को दिखाता है। पवित्र संस्कार एवं प्रार्थनाएं उनके अनश्वर ऊर्जा और शक्ति के स्रोत थे। व्यस्तता और अस्वस्थ रहने के बावजूद रोजरी एवं कलीसिया के प्रार्थना के लिए समय निकालते थे। महामहिम Cardinal Telesphore P शून्य टोप्पो की मृत्यु न सिर्फ छोटा नागपुर की कलीसिया के लिए बल्कि पूरे भारत की कलीसिया के लिए एक बड़ी क्षति है। बिशप थियोडोर मस्कारेन्हस के शब्दों में हमने न सिर्फ Cardinal Telesphore को खोया है, किंतु एक मित्र मार्गदर्शक को खोया है जिसने सपने देखने का साहस किया। महामहिम Cardinal Telesphore P शून्य टोप्पो के निधन के साथ एक स्वर्णिम काल का अंत हो गया है। यह शायद उनके सपनों को पूरा करने में हमारी सहभागिता एक नए स्वर्णिम काल की शुरुआत करेगी। महामहिम Cardinal Telesphore P शून्य टोप्पो को हम कभी भूल नहीं पाएंगे। उनके असाधारण योगदान के लिए चिरकाल तक हम उनके आभारी व ऋणी रहेंगे। इसलिए आज हम कह सकते हैं कि हम उनकी महानता से प्रेम करते हैं और उनके लिए प्रार्थना करते हैं कि ईश्वर उनकी आत्मा को अनंत शांति प्रदान करें, उन्हें उनके कर्मों का इनाम दे। वीडियो कैसे लगी? अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।